Shri Ramesh Chandra Pandey Digambar Jain degree college Baraut जिला मेरठ कहते हैं कि हमारे विवाह की लड़की वालों के घर तैयारी हो रही थी और लड़की की चाची जिन्हें ये कार्य करना था धन के अभाव में मन ही मन बहुत चिंतित थी और सोच नहीं पा रही थी कि कैसे ये कार्य होगा। पर हित द्रव ही संत सुपुनीता महाराज अपने भक्त के घर पहुंच गए और कुछ इधर उधर की बातें करने के बाद वे जाने को उद्यत हो गए। चलते समय वे चाची से बोले, तू रुपयों की चिंता क्यों करती है, अपने उस बक्से में देख, तूने उसमें रुपये रखे हैं। बाबा के जाने के बाद चाची सोचने लगी कि बाबा को कैसे पता हुआ कि मैं उस बक्से में रुपये रखती हूँ। वे अपनी धनराशि जानती थी, इस कारण बक्सा खोलकर देखने की उत्सुकता उनमें नहीं रही। एक बार जब उन्होंने किसी काम से उस बक्से को खोला तो उनके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। बक्सा नोटों से भरा था। वे बाबा की इस महिमा से द्रवित हो गयो। अब क्या था, विवाह कार्य बड़ी सरलता से संपन्न हो गया।